Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं either और का एक नया case, ठीक है। पिछली क्लास में मैंने आप लोग को इन तीन सिंबल से either और के case पढ़ाए थे। आज हम इन दोनों सिंबल से either और के case पढ़ेंगे, ठीक है। ये सिंबल कैसे बना, तो ये बना ग्रेटर से और इक्वल से, ठीक है। ये कैसे बना, स्मॉलर से और इक्वल से, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको समझते हैं हमारे क्वेश्चन से। तो स्टेटमेंट ये रहा आप लोगों के सामने, क्या लिखा है, ए क्या है, बड़ा है बरोबर है बी के, बी बड़ा है बराबर है सी के, ठीक है। पहला कंक्लूजन क्या लिखा हुआ है, ए क्या है बड़ा है बी से, दूसरा क्या लिखा हुआ है, ए क्या है बराबर है बी के, ठीक है। अब मुझे कहाँ जाना है, पहले स्टेटमेंट में ए से बी जाना है, ठीक है। कहाँ जाना है, ए से बी जाना है। जब मैं ए से बी जाऊंगी तो मैं अपनी स्टेटमेंट में देख सकती हूँ ए से बी में क्या दिया हुआ है, बड़ा और बरोबर। तो मैं खाली बड़ा बड़ा बोल सकती हूँ क्या, नहीं बोल सकती। इतना ज़रूर बोल सकती हूँ बड़ा और बरोबर दिया है तो छोटा क्या होगा, डेफिनेटली नहीं आएगा, क्योंकि स्टेटमेंट में बोल रखा है ए क्या है, बड़ा है बराबर है बी के, ठीक है। तो ए बड़ा है क्या खाली, तो नहीं, बराबर भी है। ए खाली बराबर है क्या बी से, नहीं, बड़ा भी है। अब क्या होगा, ए क्या बोल रहा है कि बड़ा है और बरोबर है बी के, तो ए क्या होगा, या तो बड़ा होगा या तो बराबर होगा, ठीक है। ये दो ही सिंबल आ सकते हैं और मुझे ये दो सिंबल दिख रहे हैं तो इसमें either और फॉलो कर जाएगा। कब करेगा, जब दोनों कंक्लूजन गलत हो, दोनों करेक्टर सेम हो, ठीक है। दोनों कंक्लूजन गलत हैं और क्या है, ए बी ए बी दोनों में करेक्टर सेम है। अब इसमें तीन सिंबल नहीं आएगा क्योंकि इसमें मैंने देख लिया ग्रेटर और इक्वल है, मतलब स्मॉलर तो आ ही नहीं सकता, ठीक है। तो ग्रेटर और इक्वल मतलब इसमें मुझे दो ही सिंबल चाहिए और मुझे दो सिंबल मिल रहे हैं, मतलब ये क्या है, either और को फॉलो करेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, either फर्स्ट और सेकंड, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, either फर्स्ट और सेकंड। अब हम चलते हैं इसी स्टेटमेंट के दूसरे कंक्लूजन की तरफ। तो दूसरा कंक्लूजन ये रहा, क्या लिखा है, बी क्या है, बड़ा है सी से, और क्या है, बी क्या है, सॉरी बी क्या है, बड़ा बराबर है सी के, और बी क्या है, बड़ा है सी से, ठीक है। स्टेटमेंट फिर से वही आ जाएगा। अब मैंने देखा मुझे कहाँ जाना है, बी से सी जाना है। फिर मैं देख रही हूँ बी से सी या तो बड़ा होगा या तो क्या होगा, बराबर होगा। छोटा होगा क्या, नहीं होगा। अब बी से सी खाली बराबर है क्या, नहीं, क्योंकि बड़ा भी हो सकता है और बराबर भी हो सकता है। बी से सी जाना है, बी से सी खाली बड़ा है क्या, नहीं, बड़ा भी हो सकता है और बराबर भी हो सकता है। यहाँ से मैंने देख लिया, ठीक है। अब दोनों कंक्लूजन गलत हैं, करेक्टर सेम है बी सी बी सी, ठीक है, और दो ही सिंबल चाहिए। स्टेटमेंट में मुझे बता दिया गया है कि दो ही सिंबल चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दो सिंबल हमें मिल रहे हैं, बड़ा और बरोबर, छोटा नहीं होना चाहिए स्टेटमेंट में बोल रखा है। स्टेटमेंट में दिया हुआ है कि बड़ा है और बरोबर है, मतलब क्या है, छोटा नहीं है। बड़ा और बरोबर है मतलब छोटा नहीं है। तो बड़ा और बरोबर मिल गया जब मुझे, ये बड़ा मिल रहा है, ये बरोबर मिल रहा है, तो या तो ये हो जाएगा या तो ये हो जाएगा, मतलब either फर्स्ट और सेकंड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, either और, ठीक है। ये कंडीशन उम्मीद है मुझे कि आप लोग को समझ आ रही होगी। अब चलती हूँ मैं इसी स्टेटमेंट के तीसरे कंक्लूजन की तरफ। ये स्टेटमेंट लिखा हुआ है, कंक्लूजन दिया है, पहला ए बड़ा है सी से, दूसरा ए क्या है, बराबर है सी के, ठीक है। अब गई मैं ए से सी की तरफ, मैंने देखा ए से बी, बी से सी, ए क्या है बी के बड़े और बरोबर है, बी क्या है सी से बड़ा और बरोबर है, ठीक है। अब यहाँ पे भी वही, यहाँ पे कहीं पे भी छोटा है क्या, नहीं, मतलब साफ साफ इस स्टेटमेंट में बोल दिया या तो बड़ा होगा बरोबर होगा, या तो बड़ा होगा और बरोबर होगा, छोटा नहीं होगा। तो ए से सी गई मैं, मैं बता सकती हूँ क्या कि ए से सी क्या है, बड़ा है, नहीं बता सकती, बरोबर भी हो सकता है, ग्रेटर इक्वल दोनों रहेगा तब तो सही हो जाता, पर ये पता है क्या मुझे, नहीं, तो मैंने इसे क्या कर दिया, गलत। अब ए से सी खाली बराबर है क्या, नहीं, मैंने देखा दोनों गलत है, फिर मैंने चेक किया दोनों करेक्टर सेम है, फिर मैंने देखा दो सिंबल दिख रहे हैं, कब दिख रहे हैं दो सिंबल, कब चाहिए, जब क्या है इस स्टेटमेंट में खुद बोल रखा है कि यही चाहिए मुझे, स्मॉलर तो चाहिए ही नहीं, ठीक है। तब ये बोल रखा मुझे ग्रेटर भी दिख गया, मुझे इक्वल भी दिख गया, मतलब ये क्या है either और को फॉलो करेगा, ठीक है। इसी स्टेटमेंट में अगर मान लो ऐसा दिया होता, ए क्या है, पहला स्टेटमेंट लिखा होता आपका कि ए बड़ा है और बरोबर है किसके, सी के, ठीक है। पहला दिया होता ए बड़ा है और बरोबर है सी के। अब मैं क्या देखती, ए से मैं सी गई, ए से सी गई, कॉमन क्या मिल रहा है, दोनों कॉमन मिल रहा है, बड़ा भी है और बरोबर भी है, यहाँ पे बड़ा भी है और बरोबर भी, मतलब ये क्या फॉलो कर रहा है। और ए खाली बड़ा है क्या, तो मैं नहीं बता सकती, या तो बड़ा है या तो बराबर है, ठीक है, मैं बता सकती हूँ क्या नहीं, तो ये क्या हो गया गलत। तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, ओनली फर्स्ट फॉलो, ठीक है, पहला सही और दूसरा गलत, मतलब ओनली फर्स्ट फॉलो, ठीक है। आई बात समझ में। अब चलते हैं हम स्मॉलर इक्वल के कॉन्सेप्ट की तरफ, स्मॉलर और इक्वल के कॉन्सेप्ट की तरफ, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट ये रहा, क्या लिखा है, ए क्या है छोटा है बरोबर है बी के, बी छोटा है बरोबर है सी के, सी बराबर डी, ठीक है। स्टेटमेंट क्या लिखा है, पहला ए क्या है छोटा है सी से, दूसरा ए क्या है बराबर है सी के। इसमें भी वही मैंने देख लिया, अब ए से सी जाना है मुझे, स्मॉलर इक्वल स्मॉलर इक्वल, ठीक है। अगर दिया होता इसमें भी वैसे ही स्मॉलर और इक्वल, मतलब ये सही हो जाता, ये क्या हो जाता गलत हो जाता, क्योंकि दोनों कॉमन क्या मिल रहा है स्मॉलर और इक्वल, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाता ओनली फर्स्ट फॉलो, ठीक है। पर हमें क्या दिया हुआ है इस स्टेटमेंट में, ए क्या है बड़ा है सी से और ए क्या है बराबर है सी के। तो ए बड़ा है क्या हम नहीं बता सकते, क्योंकि बड़ा और बरोबर दोनों दिख रहा है मुझे, तो ये भी गलत हो जाएगा। क्यों, क्योंकि बड़ा और बरोबर दोनों दिख रहा है, खाली बड़ा नहीं दिख रहा, सॉरी खाली छोटा नहीं दिख रहा और खाली बरोबर नहीं दिख रहा है। मुझे क्या दिख रहा है, ए छोटा है और बरोबर है किसके, बी के, ठीक है।
अब क्या करूँगी मैं, या तो छोटा होगा या तो बरोबर होगा, दोनों कंक्लूजन देख लिया मैंने, गलत है, ए छोटा है इसमें सी से, ए इसमें बड़ा बराबर है सी के, ठीक है। दोनों कंक्लूजन जब गलत हैं, करेक्टर क्या है, सेम है, और मुझे स्टेटमेंट में बोल दिया गया है कि यही होना चाहिए, ग्रेटर नहीं होना चाहिए, ठीक है। स्टेटमेंट में बोल रखा है कि यही होना चाहिए, तो क्या करूँगी मैं, या तो ग्रेटर या तो इक्वल। दिख रहा है कि ग्रेटर और इक्वल दिख रहा है, मतलब क्या हो जाएगा, either फर्स्ट और सेकंड, ठीक है। क्या हो जाएगा, either फर्स्ट और सेकंड, ठीक है। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं इसी स्टेटमेंट के एक दूसरे कंक्लूजन की तरफ। तो दूसरा कंक्लूजन ये रहा, क्या लिखा है, डी क्या है, बराबर है बी के, और क्या बोल रहा है, डी क्या है, बड़ा है बी के, ठीक है। अब मुझे जाना है सी से डी, मैं देख सकती हूँ सी से डी क्या लिखा हुआ है स्टेटमेंट में, सी क्या है, बराबर है डी के, मतलब सी की जगह पे बी लिखो या सॉरी सी की जगह पे डी लिखो या डी की जगह पे सी लिखो, बात क्या है, एक ही है, ठीक है। डी को सी बोल दो या सी को डी बोल दो, ठीक है, बात क्या है, एक ही है, क्योंकि राम ही है जो क्या है श्याम है, श्याम ही है जो क्या है राम है, इसका मतलब ये है, ठीक है। दोनों बंदे क्या है, सेम है, ऐसा बोल रहा है ये। तो सी की जगह पे डी लिखो चाहे डी की जगह पे सी लिखो, बात क्या है, एक ही है। अब मुझे जाना है डी से बी की तरफ, ठीक है। डी से बी गई वापस उसी रास्ते मुड़ रही, तो सिंबल क्या हो जाएगा, मुड़ जाएगा, मतलब ये आ जाएगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, डी बराबर है बी के, तो खाली बराबर हम बोल सकते हैं क्या, इसको देख के खाली बराबर हम नहीं बोल सकते, बोल सकते हैं क्या खाली बराबर, नहीं बोल सकते, खाली बड़ा है बोल सकते हैं क्या, नहीं बोल सकते। मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत है, करेक्टर क्या है, सेम है, और बोल ही रहा है क्वेश्चन में या तो बड़ा हो या तो बरोबर हो, या तो बड़ा हो या तो बरोबर हो, मतलब either और क्या होगा, चल जाएगा मेरा, ठीक है। आई बात समझ में। अब चलते हैं इसी स्टेटमेंट के एक तीसरे कंक्लूजन की तरफ, ठीक है। क्या लिखा है, ए छोटा है बरोबर है बी के, बी छोटा है बरोबर सी के, सी बराबर डी। पहला कंक्लूजन लिखा है बी बड़ा है सी से, दूसरा कंक्लूजन लिखा है बी क्या है बराबर है सी के, ठीक है। अभी क्या देखना है मुझे, मैंने देखा बी से सी, बी से सी जाना है मुझे, क्या दिख रहा है, स्मॉलर और इक्वल, ठीक है। स्मॉलर है क्या, नहीं, गलत हो जाएगा, बड़ा दिया हुआ है, इसमें बरोबर है, बरोबर दिया है पर छोटा और बरोबर है, खाली बरोबर हम बोल सकते हैं क्या, नहीं, तो ये क्या हो गया गलत। मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत है, करेक्टर क्या है, सेम है। अब सिंबल देखना है मुझे, सी बी से सी जाने में क्या सिंबल है, स्मॉलर और इक्वल, या तो स्मॉलर हो या तो इक्वल हो, इक्वल है पर यहाँ स्मॉलर है क्या, नहीं, यहाँ क्या दिया हुआ है ग्रेटर, तो ये फॉलो करेगा क्या, नहीं, ठीक है, ये फॉलो करेगा क्या, नहीं, इसमें either और नहीं फॉलो करेगा। क्यों नहीं फॉलो करेगा, क्योंकि इसमें क्या है, कंक्लूज़न तो गलत है, करेक्टर भी सेम है, पर सिंबल मिल रहा है क्या, नहीं मिल रहा है। सिंबल चाहिए था मुझे स्मॉलर और इक्वल का, इसमें ग्रेटर और इक्वल का दिया हो तो इसमें either और फॉलो नहीं करेगा। अब जब मैंने देख लिया कि either और फॉलो नहीं कर रहा है तो फॉलो क्या करेगा हमारा, नाइदर नॉर, ठीक है, नाइदर फर्स्ट फॉलो, ठीक है, नॉर सेकंड फॉलो, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट गलत, बोथ आर रॉन्ग, ठीक है, ये फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। आई बात समझ में। अब आप लोगों को ये वाले केसेस भी मुझे उम्मीद है कि समझ आ गए होंगे। इसके पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को ये तीन वाले बताए थे, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे not equal के केस की तरफ, ठीक है। Not equal मतलब क्या होता है, अब समझते हैं हम इसको। Not equal मतलब क्या होता है, बराबर, ये तीन सिंबल है, मैंने बोल दिया बराबर नहीं है तो मैंने बराबर को हटा दिया। बराबर नहीं है मतलब क्या आ गया, या तो बड़ा होगा या छोटा होगा, बराबर होगा नहीं, ठीक है, या तो बड़ा होगा या छोटा होगा, बराबर नहीं होगा। अब मैंने एक स्टेटमेंट लिखा, ए क्या है, बराबर नहीं है बी के, बी बराबर नहीं है सी के, सी बराबर है डी के, ठीक है। इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है, ए क्या है, या तो बड़ा है या तो छोटा है बी के, बी या तो बड़ा है या छोटा है सी के, सी क्या है, बराबर है डी के, ठीक है। इस स्टेटमेंट का मतलब यही है, ठीक है, ये बोल रहा है। अब कंक्लूज़न दिया है, मान लो पहला कंक्लूज़न लिखा है ए क्या है, बड़ा है बी से, और दूसरा कंक्लूज़न क्या लिखा है, ए क्या है, छोटा है बी से, ठीक है। अब मुझे ए से बी जाना है, बरोबर नहीं है तो या तो बड़ा होगा या तो छोटा होगा, ठीक है। अब मैं बोल सकती हूँ क्या ए बड़ा है बी से, मैं नहीं बोल सकती, हम नहीं बता सकते, ठीक है, हम निर्धारित नहीं कर सकते कि बड़ा है कि छोटा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब फिर मैं गई ए से बी की तरफ, मैंने देखा बड़ा होगा या तो छोटा होगा, मैं बोल सकती हूँ क्या कि सिर्फ छोटा ही है, नहीं बोल सकती क्योंकि मुझे नहीं पता या तो बड़ा होगा या छोटा होगा, ये पता है मुझे, पर ये नहीं पता कि छोटा ही है कि बड़ा ही है, ठीक है। तो मैं बता सकती हूँ क्या, नहीं। अब मैंने देखा दोनों कंक्लूज़न क्या है, गलत है, तो अब मेरा दिमाग कहाँ जाएगा, या तो either होगा या तो नाइदर होगा, ठीक है। तो मैं either चेक करने जब जाऊंगी तो सबसे पहले either चेक करूंगी, तो क्या चेक करूंगी, दोनों कंक्लूज़न गलत आ गए, करेक्टर क्या है, सेम है। अब क्या चाहिए, सिंबल कौन सा चाहिए मुझे, सिंबल मैं देख सकती हूँ स्टेटमेंट से बरोबर नहीं होना चाहिए, तो या तो छोटा होगा या तो बड़ा होगा। छोटा भी दिख रहा है मुझे, बड़ा भी दिख रहा है मुझे, तो मतलब either और क्या करेगा, फॉलो करेगा, ठीक है। तो either फर्स्ट और सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। Not equal के केस में सबसे पहला इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। अब चलते हैं हम इसी के दूसरे कंक्लूजन की तरफ। ये स्टेटमेंट दिया हुआ है और ये रहा मेरा दूसरा कंक्लूजन। क्या लिखा है, सबसे पहले ए क्या हो, बड़ा हो बी से, और दूसरा ए छोटा हो और बरोबर हो बी के, ठीक है। अब मैं ए से बी जाऊंगी तो ये आएगा या तो ये आएगा, बता सकती हूँ क्या ये आएगा, तो गलत हो गया। फिर गई मैं ए से बी, या तो ये आएगा या तो ये आएगा, मैं बता सकती हूँ क्या ये आएगा क्या, तो नहीं आएगा। अब जब मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत है तो मेरा दिमाग जाएगा either और की तरफ। तो मैंने देखा करेक्टर भी क्या है, सेम है, ठीक। अब सिंबल क्या चाहिए मुझे, बरोबर नहीं है, मतलब या तो छोटा होना चाहिए या बरो बड़ा होना चाहिए। बरोबर आएगा क्या, नहीं आएगा। मैंने देखा बड़ा है और छोटा है, पर यहाँ पे क्या दिया हुआ है, बरोबर भी दिया हुआ है, तो इसमें either और फॉलो करेगा क्या, नहीं। क्यों, क्योंकि स्टेटमेंट में बोल रखा है ए बरोबर नहीं है बी के, मतलब या तो बड़ा हो या तो छोटा हो, बरोबर ना हो, नहीं हो, ठीक है। पर यहाँ पे बरोबर दिया हुआ है कंक्लूजन में, तो यहाँ पे either और फॉलो नहीं करेगा। इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, मतलब neither first follow nor second follow, ठीक है, बोथ are not follow, ठीक है। अब चलते हैं इसी टाइप के एक दूसरे कंक्लूजन की तरफ, ठीक है। ये एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, ये अब मैंने देख लिया, ए क्या है, बड़ा है सी से, पहला कंक्लूजन। दूसरा कंक्लूजन क्या आ गया, ए क्या है, छोटा है सी से। अब मुझे जाना है ए से बी, बी से सी। ए से बी जाते समय या तो छोटा हो या तो बड़ा हो, बी से सी जाते समय या तो छोटा हो या तो बड़ा हो, ठीक है। अब मैं गई ए से ए से सी की तरफ, ए से सी गई तो ए से सी गई तो बता सकती हूँ क्या बड़ा आएगा कि छोटा आएगा, नहीं बता सकती। इसमें भी नहीं बता सकती। क्यों नहीं बता सकती, क्योंकि यहाँ पे दो दो सिंबल दिख रहे हैं मुझे, तो मैं या तो बड़ा या तो छोटा नहीं बोल सकती, ठीक है। अब जब मैं बड़ा और छोटा नहीं बता सकती तो मैंने देखा दोनों क्या आ गए, गलत आ गए, तो वो दोनों कंक्लूजन आ गए, तो मेरा दिमाग कहाँ दौड़ेगा, either और की तरफ। करेक्टर क्या है, सेम है, ठीक है। और चाहिए क्या मुझे, चाहिए क्या मुझे, एक मिनट, चाहिए क्या मुझे, ए से बी में ये दोनों आया, ए से सी में ये दोनों आया, ठीक है। अब यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, ए से सी में मैंने देख लिया ये दोनों कंक्लूजन गलत है, करेक्टर सेम है। अब ए से बी और बी से सी में, ए से बी या तो छोटा होगा या तो बड़ा होगा, बी से सी या तो छोटा होगा या बड़ा होगा। अब कुछ बच्चे इसे either और मार्क करते थे, पर either और इसका आंसर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, ए से बी या तो छोटा बड़ा होगा, ए से सी या तो बी से सी या तो छोटा बड़ा होगा, पर ए और सी का हम बोल सकते हैं क्या कि छोटा बड़ा ही होगा, ये नहीं बोल सकते। हो सकता है चार पाँच चार ऐसा लिखा हो, ये तो इससे बड़ा हो गया, ये इससे छोटा हो गया, ठीक है, पर ये दोनों भी तो बरोबर हैं, तो इसमें हमें तीनों सिंबल की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, इसमें हमें तीनों सिंबल की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड। क्यों नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड आया, मैं बताती हूँ एक बार इसे आप लोगों को फिर से, ठीक है। ए से सी जाना है मुझे, ए से सी गई या तो बड़ा होगा या तो छोटा होगा, ए से सी गई, ए से सी गई, ठीक है, बड़ा होगा या तो छोटा होगा।
अब मैंने देखा ए से मुझे सी जाना है, ए से बी, बी से सी, या तो ये हो गया, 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 ठीक है। मैं बता सकती हूँ क्या ग्रेटर आएगा कि स्मॉलर आएगा? नहीं, इसमें भी नहीं, दोनों कंक्लूजन गलत हैं। ए और सी कॉमन है, ठीक है। अब मैंने देखा करेक्टर सेम आ गए। अब क्या चाहिए मुझे, या तो छोटा बड़ा या तो छोटा बड़ा, ठीक है। अब ये ए से बी छोटा बड़ा होना चाहिए, ठीक है, और बी से सी छोटा बड़ा होना चाहिए। पर ए से सी के बारे में मुझे कुछ भी इन्फॉर्मेशन पता है क्या? मैं कुछ भी नहीं बोल सकती। तो जब मैं ए से सी को कुछ बोल ही नहीं सकती, ए से बी बड़ा छोटा हो, बी से सी छो-, छोटा बड़ा हो, ठीक है, ए से बी छोटा बड़ा हो और बी से सी छोटा बड़ा हो, ये तो पता है मुझे, पर ए से सी का मैं नहीं बोल सकती। ए और सी बराबर भी तो हो सकते हैं, इनका कुछ मुझे पता है क्या रिलेशन? नहीं पता। तो ये क्या होगा, इसमें हम नहीं बता सकते, either और नहीं चलेगा। तो ये क्या हो जाएगा इसमें, नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड, ठीक है, बोथ आर नॉट फॉलो. आई बात समझ में, इतनी बात समझ आ रही है? क्या क्या पढ़ा हमने? हमने देखा ये दो कंक्लूज़न, ये मतलब ये दो सिंबल वाले, और एक देखा ये तीन सिंबल वाले, ये कल देखा था मैंने, एक मिनट, ये तीन सिंबल वाले कल देखा था हमने, ये दो सिंबल आज देख लिया और एक देख लिया not equal वाला, ठीक है। इसी का एक और कंक्लूजन का ले लेते हैं हम, ये स्टेटमेंट यही रहेगा हमारा। अब एक कंक्लूजन दिया हुआ है, ए क्या है बड़ा है डी से और ए क्या है छोटा है डी से, ऐसा लिख लिया मान लो। अब ए से डी जाना है, अब भी मैं बता सकती हूँ क्या, फिर वही आ जाएगा, दोनों नहीं बता सकती, नहीं बता सकती, दिमाग दौड़ेगा either और की तरफ, दोनों कंक्लूजन गलत, करेक्टर सेम। अब मैं देखूंगी ए क्या है बी के बरोबर नहीं है, बी क्या है सी के बरोबर नहीं है, ठीक है, पर ए और सी तो बरोबर हो सकते हैं ना, ए बी के बरोबर नहीं आना चाहिए, बी सी के बरोबर नहीं आना चाहिए, पर ए और सी का रिलेशन नहीं पता, तो neither first follow nor second follow, ठीक है। आई बात समझ में, not equal करके सिर्फ इतना ही है। अब चलते हैं हम एक दूसरे स्टेटमेंट ले लेती हूँ मैं आप लोग को समझाने के लिए। मान लो लिखा है एक क्या है बराबर नहीं है दो के, दो बराबर है तीन के, तीन बराबर नहीं है चार के, चार छोटा है पाँच से, ठीक है। मैं गई पहला कंक्लूज़न एक से तीन, दूसरा कंक्लूज़न एक से तीन, ठीक है। अब एक से दो क्या है बरोबर नहीं है, या तो छोटा होगा या बरोबर होगा, बरोबर नहीं है मतलब या तो छोटा होगा या तो बड़ा होगा एक दो के, और दो बराबर तीन मतलब दो को तीन बोलो या तीन को दो बोलो, बात क्या है एक ही है। तो एक से तीन जाना है मुझे, तो बड़ा होगा कि छोटा मैं बता सकती हूँ क्या? नहीं। एक से तीन का बड़ा होगा कि छोटा बता सकती हूँ क्या? नहीं। मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत हैं, करेक्टर क्या है सेम है, मतलब क्या होगा अब सिंबल चेक होगा। सिंबल चेक होगा तो मैं इस स्टेटमेंट में देख सकती हूँ कि एक और तीन के बीच रिलेशन बता दिया है, या तो छोटा हो या तो बड़ा हो, बरोबर नहीं हो, ठीक है। मतलब या तो ये होगा या तो ये होगा, मतलब either फर्स्ट और सेकंड फॉलो कर रहा है, ठीक है। इसी का एक दूसरा कंक्लूजन ले लेते हैं। ये स्टेटमेंट दिया हुआ है हमारा, कंक्लूजन क्या दिया हुआ है, मान लो एक बड़ा है तीन से और एक छोटा है बरोबर है तीन से, बड़ा बरोबर और छोटा बरोबर। अब फिर वही दो और तीन बरोबर है, या तो छोटा होगा या तो बड़ा होगा, ठीक है। अब एक से तीन जाना है मुझे, तो या तो छोटा या तो बरोबर हो, तो ये आएगा क्या नहीं, ये आएगा क्या नहीं, ठीक है। अब छोटा हो या बड़ा हो पर बरोबर नहीं होना चाहिए। कंक्लूजन में दे, स्टेटमेंट में दे रखा है एक बरोबर नहीं है दो के, ठीक है। दो और तीन सेम है, मतलब एक बरोबर नहीं है तीन के। एक बरोबर आ चुका है इसमें तीन के, इसमें भी दे चुका है, मतलब इसमें either और फॉलो नहीं करेगा। ये और ये था पहले स्टेटमेंट में, पहले कंक्लूजन में तो ये फॉलो कर रहा था, बट इस वाले कंक्लूजन में बरोबर आ गया है तो ये फॉलो नहीं करेगा, मतलब नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड, ठीक है। डिफरेंस समझ में आया, ये दोनों था तो फॉलो कर रहा था, पर ये ये और ये और ये आ गया तो फॉलो नहीं कर रहा है, क्योंकि ये दोनों सिंबल चाहिए, बरोबर नहीं चाहिए हमें, ठीक है। ये दोनों आया तो either और आ गया, और ये दोनों आ गया तो नाइदर नॉर आएगा, ठीक है। इक्वल आ गया तो नाइदर नॉर हो जाएगा। अब चलते हैं इसी के एक और कंक्लूजन की तरफ। ये दिया हुआ है मान लो, ठीक है, ऐसा दिया हुआ है, मुझे यही कंक्लूजन लिख लिया मैंने फिर से। अब दिया हुआ है मान लो एक क्या है बड़ा है दो से, एक क्या है छोटा है तीन से। अब मैंने देखा एक छोटा बड़ा है दो और तीन के, दो और तीन बरोबर है, तो दो की जगह पे तीन लिखूँ या तीन की जगह पे दो लिखूँ, बात तो एक ही है, मतलब एक बड़ा है दो तीन से, एक छोटा है तीन दो से, ठीक है। अब पहला कंक्लूजन मैंने जब चेक किया तो मैं कुछ नहीं बता सकती। दूसरा कंक्लूजन जब मैं एक से दो की तरफ गई तो मैं बता सकती हूँ क्या बड़ा है कि छोटा है, नहीं बता सकती, या तो बड़ा होगा या तो छोटा होगा। दोनों कंक्लूजन क्या है, गलत है। अब मैंने देख लिया करेक्टर क्या है, सेम है, दो और तीन लिखा था हालांकि, लेकिन क्या है स्टेटमेंट में बोल रखा है कि दो बराबर है तीन के, मतलब ये दोनों क्या है सेम है, ठीक है। दो की जगह पे तीन लिखो या तीन की जगह पे दो लिखो। अब देख लिया मैंने सेम है, फिर मैंने सिंबल चेक किया, मुझे स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग यही सिंबल चाहिए था, मतलब ये क्या है बिल्कुल either और को फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा, either और आएगा। अब मैं फिर इसी स्टेटमेंट को लिख ली। अब मैंने देखा पहला मान लो कंक्लूजन लिखा हुआ है एक क्या है बड़ा है चार के, दूसरा कंक्लूजन लिखा हुआ है मान लो एक क्या है छोटा है चार के, ठीक है। एक बड़ा होगा चार से, एक ये रहा चार ये रहा, एक से छोट, एक मिनट, एक बड़ा होगा या तो छोटा होगा किससे, दो तीन के, दो तीन क्या है बड़े होंगे या छोटे होंगे चार के, ठीक है। अब एक से चार मैं बता सकती हूँ क्या कि बड़ा है कि छोटा है, नहीं बता सकती। एक से चार बता सकती हूँ क्या, नहीं बता सकती। मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत, सिंबल सेम आ गए। अब मुझे क्या देखना है, इसके करेक्टर सेम आ गए, अब मुझे सिंबल चेक करना है। तो एक क्या है दो तीन से बड़ा छोटा है, एक दो तीन क्या है चार से बड़े छोटे, एक और चार का रिलेशन दिया है क्या, नहीं, मतलब क्या हो गया neither first follow nor second follow, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। अब इसी स्टेटमेंट का एक और ले लेती हूँ मैं कंक्लूजन, ठीक है।
ताकि आप लोगों को और अच्छे से समझ आ जाए कि किस किस कंडीशन पे फॉलो करता है, किस कंडीशन पे फॉलो नहीं करता इधर और, ठीक है। और ये मैं आज जितना भी बता रही हूँ उसको आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। कंक्लूज़न दिया तीन से पाँच छोटा है, तीन से पाँच क्या है, बड़ा है। अब मैं जाना है तीन से पाँच, ठीक है, तीन से पाँच या तीन से चार या तो छोटा होगा या तो बड़ा, चार से पाँच क्या होगा, छोटा है, ठीक है। अब मैंने तीन से पाँच जाना है, ठीक है, तो तीन से चार गई मैं, तो छोटा और बड़ा, बड़ा कुछ भी हो सकता है, मुझे पता है क्या नहीं। चार से पाँच गई तो डेफिनेटली छोटा होगा। तो अब इन दोनों में मैं क्या कॉमन लूँ, तो ये अपोजिशन है, कुछ ले सकती हूँ क्या, नहीं, इसमें भी नहीं, ये दोनों गलत आ गए। अब मैंने देखा एक बार करेक्टर क्या है, सेम है, और क्या है, एक बार बड़ा है एक बार छोटा है, ठीक है। तीन से पाँच, तीन से चार का पता है मुझे, चार से पाँच का पता है मुझे, ठीक है। तीन से पाँच का मैं रिलेशन बोल सकती हूँ क्या, नहीं बोल सकती। हो सकता है तीन और पाँच क्या हो, बरोबर हो, तो ये फॉलो करेगा क्या, नहीं फॉलो करेगा, मतलब इसका आंसर क्या आएगा, नाइदर फर्स्ट नॉर सेकेंड, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, नहीं पहला फॉलो कर रहा है, नहीं दूसरा फॉलो कर रहा है। Not equal की केस आए समझ में किस तरीके से लेते हैं, not equal मतलब क्या होता है, या तो बड़ा हो या तो छोटा हो, ठीक है, इतने ही केस इससे बन सकते हैं। अब चलते हैं कुछ एक दो तीन स्टेटमेंट की तरफ, ठीक है, एक दो कुछ हम समझ लेते हैं इससे। मान लो एक स्टेटमेंट ये दिया हुआ है, समझ लो, ठीक, ये अब आप देख सकते हैं इसमें आपको कुछ नया दिख रहा है, ये तो हमने पढ़ लिया, मतलब छोटा बड़ा, ठीक है। अब ये तीन सिंबल होते हैं, इसमें बोल दिया है कि छोटा नहीं है, नहीं बरोबर है, ठीक है, छोटा नहीं है, नहीं बरोबर है, ठीक है, इसका मतलब नहीं है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। अब मैंने पहला कंक्लूजन लिख लिया, मान लो ए क्या है, बड़ा है सी के, और दूसरा लिख लिया मैंने डी क्या है, छोटा है सी से। अब मुझे जाना है ए से सी, ए से भी गई मैं, इसका ए भी बरोबर है, मतलब ए बी को एक साथ लिख लिया हमने, और यहाँ से यहाँ गई तो ये आ गया, और यहाँ से यहाँ गई तो क्या आ गया, ये आ गया, ठीक है, ये सी है ना। इस स्टेटमेंट को मैंने इस फॉर्म में लिख लिया, ठीक है, ए बी बरोबर है, बड़े छोटे हैं सी से, सी बड़ा है डी से। अब ए से सी जाना, मैं बता सकती हूँ क्या कि बड़ा है कि छोटा है, नहीं, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। ए से सी जाना मैं बता सकती हूँ क्या कि बड़ा है कि छोटा, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। अब डी से सी जाना है, डी से सी वापस रास्ते मुड़ रही हूँ तो ग्रेटर का क्या हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा। स्मॉल है क्या, है, मतलब क्या है, ये सही, तो पहला गलत आ गया, दूसरा सही आ गया, मतलब क्या है, Only second conclusion is follows, ठीक है। खाली क्या है, दूसरा कंक्लूजन फॉलो कर रहा है, केवल दूसरा कंक्लूजन क्या फॉलो कर रहा है, ठीक है। ये बात समझ में आई। इसका मतलब है बड़ा नहीं है मतलब छोटा और बरोबर हो सकता है। इसका मतलब है बड़ा बड़ा नहीं है और बरोबर नहीं है मतलब छोटा हो सकता है। इसका मतलब है छोटा नहीं है मतलब बड़ा और बरोबर हो सकता है। इसका मतलब है छोटा भी नहीं है और बरोबर भी नहीं है, मतलब क्या है, बड़ा होगा, है ना। ये तीन सिंबल ही रहते हैं, ये दोनों नहीं है तो ये हो जाएगा, है ना। अब क्या करेंगे हम, एक और स्टेटमेंट ले लेते हैं। मान लो मैंने लिखा स्टेटमेंट, ठीक, ये लिखा, फिर ये लिख दिया और कंक्लूज़न ले लिया मैंने, ए बड़ा है सी से और ए क्या है, छोटा है सी से, ठीक है। अब स्टेटमेंट को मैं अपने रूप में लिख लेती हूँ, ए से बी, बी से सी, ये तो है। अब ये छोटा नहीं है और बरोबर नहीं है तो क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा तो ये स्टेटमेंट ऐसा लिखा जाएगा। अब मुझे जाना है ए से सी, ए से बी, बी से सी, ये और ये कॉमन ये मिल रहा है, मतलब ये क्या फॉलो कर रहा है। अब जाना है ए से सी, ए से सी, ग्रेटर ग्रेटर, तो क्या आएगा ग्रेटर, पर यहाँ पे क्या है स्मॉलर, मतलब ये क्या हो गया गलत। तो पहला कंक्लूजन सही, दूसरा कंक्लूजन गलत, मतलब only first conclusion is follows, ठीक है। अब एक और स्टेटमेंट ले लेती हूँ मैं, ये मान लो ऐसा लिखा है और ये ऐसा लिखा है मान लो, ठीक है। अब मैं गई पहला ए से सी की तरफ गई, मैं स्मॉलर ले ली, ए से सी की तरफ गई मैं ग्रेटर और इक्वल ले ली। अब ए इस कंक्लूजन को मैं कैसे लिख लूँगी, ए बड़ा और बरोबर नहीं है मतलब छोटा है बी से और बी बड़ा है सी से। अब जाना है ए से सी, ये दोनों आ गए मतलब अपोजिशन मतलब गलत, फिर ए से सी अपोजिशन मतलब गलत, दोनों क्या है गलत हैं, करेक्टर क्या है सेम है, सिंबल क्या चाहिए इसमें हम नहीं बता सकते, मतलब तीनों सिंबल होना ज़रूरी है, तीनों सिंबल है मतलब क्या है either और की कंडीशन को फॉलो कर रहा होगा, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। आज हमने क्या क्या पढ़ लिया, पिछले वीडियो में हमने ये तीन सिंबल का पढ़ा था, आज हमने ये दो दो सिंबल का पढ़ लिया, नॉट इक्वल वाले केस पढ़ लिए और क्या पढ़ लिया, ये वाले केसेस पढ़ लिए, ठीक है। इतनी चीज़ें हमारी क्लियर हो गई। Inequality में सिर्फ इतना ही पूछेगा, इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा। ये थी हमारी नॉर्मल Inequality. इसके जितने केसेस बन सकते थे मैंने हर टाइप के केसेस आपको बता दिए हैं। इसके भी जितने टाइप के बन सकते थे मैंने बता दिया। इससे जिस जिस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते थे मैंने हर टाइप का क्वेश्चन आप लोगों को समझा दिया और मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ आया होगा, ठीक है। अगर ना समझ आया तो इसे दोबारा से देखना, डेफिनेटली समझ आ जाएगा, ठीक है। हो सकता है कि आप इसे पहली बार इस तरीके के केस पढ़ रहे हो तो समझने में थोड़ी दिक्कत जाए, पर अगर दोबारा देखेंगे तो ज़रूर समझ आ जाएगा, ठीक है। ये तो हो गया, इतने तरीके की जितनी पॉसिबिलिटी हो सकती थी क्वेश्चन के जितने केसेस बन सकते थे मैंने सब पढ़ा दिया, ठीक है। अब पढ़ेंगे हम अगली क्लास में कोडेड Inequality, ठीक है। कोडेड Inequality पढ़ेंगे हम, उसको बनाना सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे क्लास को हम एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye.